हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भिंडी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। सबसे पहले हमने भिंडी ली है और भिंडी को बहुत ही पतला पतला काट लिया है। तो अब भिंडी कटने के बाद हमने लिया कढ़ाई में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और रिफाइंड ऑयल को हमें बिल्कुल हीट होने देना है, क्योंकि ठंडे ऑयल में अगर हम भिंडी डालकर उन्हें फ्राई करेंगे तो वो चिपचिपी हो जाएंगी। तो जब आपका ऑयल हीट हो जाए तब आप उसमें डाल दीजिए भिंडी और भिंडी डालने के बाद अब आप इसे थोड़ा सा मिक्स करके ऐसे ही छोड़ दीजिए, जिससे कि हल्का सा ये जो भिंडी है ये क्रिस्पी हो जाए। तो अभी आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए स्टार्टिंग में। जब ये थोड़ी सी सिकना स्टार्ट हो जाएंगी तब आप इन्हें इस तरह से चला दीजिए और लगातार जब ये भुनने लग जाएं तब आप इसे चलाते रहिए, क्योंकि अगर आप नहीं चलाएंगे तो ये भिंडी फिर ना जल्दी से जलने लगती हैं। तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे इस तरह से भिंडी अच्छे से भुनने लगेंगी और थोड़ी कुरकुरी हो जाएंगी। तो जैसे ही आपको लगे कि भिंडी भुन चुकी हैं और कुरकुरी हो चुकी हैं तो आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और सारी भिंडी जो है वो एक प्लेट में निकाल लीजिए। सबसे पहले आपको ये भिंडी जो है ना ये अलग निकाल लेनी है। उसके बाद हम जो है इसका झोल तैयार करेंगे। तो ये देखिए भिंडी को मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए भिंडी कितनी अच्छी तरह से भुन चुकी है। और अब हम लेंगे एक कढ़ाई और उसमें हम लेंगे देसी घी। देसी घी में डाल दिया है हमने थोड़ा सा हींग, जीरा और हींग जीरे को अच्छे से भुनने दीजिए। उसके बाद हम डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर। बहुत ही सिंपल मसालों से हम इसे बनाएंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा धनिया पाउडर और सभी मसालों को पहले आप भुनने दीजिए, क्योंकि मसाले भुनने से इसमें बहुत अच्छा खुशबू और फ्लेवर आता है। तो अब ये भुन जाए तो अब आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए और पानी ऐड करने के बाद आप इसमें अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दीजिए। नमक डालने के बाद अब इसमें आप आने दीजिए बॉयल। जब इसमें बॉयल आ जाए तब आप इसमें ये भुनी हुई भिंडी ऐड कर दीजिए और इन्हें फिर से एक उबाल आने दीजिए। जब इनमें उबाल आ जाए और भिंडी आपको लगे कि अच्छे से इसके साथ कुक हो रही हैं, तब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच फिटा हुआ दही। आपको ना दही को फेंट कर डालना है। आप ऐसे ही रफली दही डाल देंगे तो वो अच्छा टेक्सचर नहीं आता है सब्जी में। दही को आप पहले एक स्पून की हेल्प से फेंट लीजिए और फिर आप इसमें डाल दीजिए और दही डालकर आप इसे फिर से एक बार बॉईल कर लीजिए। बस तैयार है हमारा सिंपल और बहुत ही टेस्टी भिंडी का झोल। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी प्रेस ज़रूर करिएगा।